तो आफ्टर फॉर्टिंट आप जून आई गोट टाइम टू राइट अडिक्टेशन और आइम टाइपिंग यह तो तेंसन तो काफी थी लग रहा था 21 को एक्जाम है अगर एक भी दिन प्रैक्टिस नहीं कर जाएंगे तो कैसे देंगे तो फाइनले गॉर्ड ने मेरी सुन पता चला तो वो सारी चीज़े ले रहे हैं जिनसे बढ़ती हैं आई होप कि कल एक्जाम अच्छे दे पाएंगे तो आप लोग भी प्रैक्टिस करिए घबराइए नहीं ठीक है घबराने से कुछ नहीं होता है अपने पर वरोसर रखिए और जाइए सीधे एक्जाम लीच आज तो इंग्लिस वालों का है ठीक है कल हिंदी वालों का है सी का भी डी का भी सो आई डिसाड़ेट नॉट ग्रेट सी एक्जाम क्योंकि अगर सी का देते हैं तो एनर्जी उसी में चले आएगी और मुझे पता है फाइनल में मेरा नहीं होगा क्योंकि मेरे 152 मार्क्स है सब्सक्राइब कर सकते हैं तो बस आप सी रिक्वेस्ट कि आप परिशान मत हुई आराम से स्किल टेस्ट दीजिए ठीक है कल जाईए खाना आना अच्छे से खाके जाएगा आप लोग उल्टा सीधा स्टेशन के बाहर का चोड़ी बगार आई सम मत खायेगा कि घर्मी पढ लाइं ठीक है उल्टी उल्टी भी आ सकती है ग्लुकुस रखिया ट्रांस्परेंट बॉटल ले जाए उसमें ग्लुकुस मिक्सप कर लीजिए बहां आपको अलाउड होगा ठीक है ठांस्परेंट बॉटल अगर कलर्ड होगी या मतलब इस टाइप की होगी तो नहीं फिर फीर in एक है कि हांग गंडे पहले पहुंछते हैं तो अगर आप 1 गंडे पहुंचे तो एक ने डिटेशन अंग कर दे सुन है ठीक ह् Um पानी पीजिए और साफी अफी लेकर जाना कि चाहे गल्स हो या बॉइज हो कानों में लपट मतलब गरम हवा नहीं लगनी चाहिए आपके बाल बिगड़ेंगे कोई दिक्कत नहीं है ठीक है वह बाद में सभाल सकते हैं पर आप प्रॉपर अच्छे से केर करके जाएगा ठीक है तो कल तो मुझे जल्दी होगी क्योंकि कल सुबह निकलना है ठीक है सुबहसली निकलना वन्ना आज निकलते अगर सी का देते पर नहीं हलत ऐसे नहीं है मेरी की सी कभी ती अडीका विजे थिक बस आप लोगों के लिए औल दा वेस्ट एक्जाम आप अच्छे से ती के टिकार एक तेंक यू